Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं Avengers Mech Strike के फोर्थ पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हम लास्ट वाले एपिसोड्स में देख चुके हैं, धरती पर अजीब से बायोमैकनॉइड्स आ जाते हैं जो कि वहां तबाही मचाते हैं। तो Avengers को पता चलता है कि इसके पीछे हाथ होता है कैंग का। इसी बीच ब्लैक पैंथर भी मारा जाता है और कैंग अवेंजर माउंटेन पे कब्जा कर लेता है। उसके बाद उसने सभी टाइम पीरियड्स को एक साथ जोड़ दिया है। Avengers ने उनसे फाइट भी की, बट इसी बीच वो टेलीपोर्ट हो जाते हैं किसी स्पेस क्राफ्ट में जिसके वो सहयोगी कभी नहीं बनना चाहेंगे, वो है थैनोस ऑफ टाइटन। इसी बीच ब्लैक पैंथर भी खुद को पाता है स्पेस में फ्लोट होते हुए। तो ये है पहले का टाइम। थैनोस कहता है ये तो काफी आकर्षण करने वाला है, तुम सभी लोग मुझे जानते हो और वो भी मेरी रेप्यूटेशन से, बट मैंने तो तुम लोगों का पहली बार सामना किया है। ये टाइम ट्रैवल कितना अजीब है ना। वैसे मैंने क्या किया होगा ऐसा, या मैं क्या करूंगा जिससे कि तुम लोगों में इतना डर बैठ गया है। तुम्हारा ग्रुप मुझसे इतनी घृणा करता है। नहीं, मुझे मत बताना, मुझे मेरी एंटीसिपेशन का मजा लेने दो। तभी ब्रूस कहता है क्या यहाँ पे मैं ही ऐसा हूँ जिसे इससे दिक्कत है? ये थैनोस है, हम थैनोस के साथ बैठे हैं। मैं डेली काफी मॉन्स्टर के साथ बैठता हूँ, मैं तुम्हें बता सकता हूँ कि इसका अंत अच्छा नहीं होता। तो स्पाइडरमैन कहता है मुझे शायद यहाँ से जाना चाहिए, मुझे शायद पीटना चाहिए इलेक्ट्रो को या शायद मिस्टीरियो को। हाँ, ये अच्छा काम हो सकता है। तो कैप्टन मार्वल कहती हैं देखो बैनर, मुझे भी ये पसंद नहीं है, बट अभी हम इस कंडीशन में नहीं है कि हम इसको मना करें। तो कैप्टन भी कहते हैं कैंग ने हमारे लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ा। तो थैनोस कहता है हाँ ये कैंग, सोचो मेरा सरप्राइज, मेरा गुस्सा जब मुझे ये पता चलेगा कि मुझे कितनी असुविधा हुई है, वो भी एक मनुष्य की वजह से। मुझे तुम Avengers पे हंसी आती है तुम्हारे ये भड़कीले कॉस्ट्यूम देख के, बट मैं तुम्हें बता देता हूँ मुझे भी तुम लोग इतने खास पसंद नहीं हो, बट मैं तुम्हारे इस कैंग को छोड़ूंगा नहीं। तो स्पाइडी कहता है क्या इसको हमारे कॉस्ट्यूम भड़कीले लगते हैं? तो थैनोस कहता है हमारा गोल एक ही है, सो चलो प्लान बनाते हैं। और ये है अभी का टाइम अवेंजर्स माउंटेन में। कैंग यहाँ पे गुस्से में होता है, वो कहता है ये नहीं हो सकता, मैंने टाइम को तोड़ा खुद के हिसाब से, इसके टुकड़े पूरे ग्लोब में फैले होंगे, अंत में क्या बचने वाला है, बस कैंग। बट अभी भी मैं संतुष्ट नहीं हूँ, ये Avengers है कहाँ पे? ये सब मैंने इसलिए किया कि Avengers मेरे कदमों में हो, वो मेरा सामना करने के लिए क्यों नहीं आ रहे? अभी वो कहता है नहीं, क्या ऐसा हो सकता है? अभी वो देखता है कि अवेंजर्स माउंटेन पे काफी ज्यादा शिप्स ने हमला किया है। कैंग खुश होते हुए कहता है फाइनली। तो ये टाइम है पहले का। तो यहाँ टोनी सबको बताता है अवेंजर्स माउंटेन में घुसना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होगा। कैंग ने अपने टेक को इंटीग्रेट कर दिया है सेलेस्टियल की बॉडी के साथ, उसके पास टाइम और रियलिटी का पूरा कंट्रोल है। तो थैनोस कहता है अच्छा, पूरा कंट्रोल। तो ब्लैक विडो कहती है तो हमें कहाँ पे अटैक करना चाहिए, चलो उसे वो देते हैं जो उसे चाहिए। तो थैनोस कहता है हमें उस पे बनावटी अटैक करना है, मेरे पास स्पेस पायरेट सैनिक है, वो इसके लिए ठीक रहेंगे, वो अपने खून से कैंग की आंखों को ढक देंगे। तो स्पाइडी कहता है तुम चुटकी बजा के अपने लोगों का बलिदान दे दोगे? तो थैनोस कहता है वैसे भी उनकी लाइफ का कोई मतलब नहीं है, गैलेक्सी में ऐसे लोगों की भीड़ है, वो बस अपने पावरफुल लीडर का वेट करते हैं जिसके लिए वो अपनी जान दे सकें, ये कभी भी कम नहीं पड़ने वाले। तो ये है अभी का टाइम। तो कैंग हंसते हुए कहता है इसी का तो मुझे वेट था, पहला कदम खोला गया है, चलो हमारे प्यादों को लड़ने दो, जल्द ही किंग और क्वीन का सामना होगा। तो ये है पहले का टाइम। तो टोनी बताता है ये खंबे बायोमैकनॉइड्स तो हमारा ध्यान भटकाने के लिए था, ये कैंग का प्लान था क्योंकि जल्द ही वो इतने ज्यादा बढ़ने वाले थे कि वो हमसे नहीं संभल पाते, और जितने ज्यादा वो बढ़ते उतना ही ज्यादा उन्हें फ्यूल मिलता ट्रांसफॉर्मेशन के लिए। तो स्पाइडरमैन कहता है हमने अपने वाले को ट्रांसफॉर्म होने दिया, ये देखने के लिए कि इससे क्या होता है, हम उसको रोक सकते थे। तो बैनर कहता है वो सही मूव था। तो स्पाइडी कहता है हो सकता है क्योंकि वो साइंस थी ना। तो बैनर कहता है जो डेटा उस ट्रांसफॉर्मेशन के बाद हमें मिला है ना वो अमूल्य है, वैसे भी हम हारने वाले थे, बट अभी मुझे ये पता चल गया है कि कैंग के बायोमैकनॉइड्स अपने उस पॉइंट तक पहुंच ही जाते जहां पर जाके उन्हें खंबे जैसा बन जाना था ताकि वो अपनी शक्ति को पूरे वर्ल्ड में फैला सकें। तो कैप्टन मार्वल कहती हैं अगर हम उससे तब लड़ते तो कोई फायदा नहीं होता। तो थॉर कहता है तो कैंग जब उन पायरेट्स के साथ बिजी होगा तो हम उन खंभों पे अटैक करेंगे ना। तो कैप्टन मार्वल कहती हैं अपने सूट पहन लो और वार्म अप करके टेलीपोर्ट डेक पे पहुंच जाओ क्योंकि हम पार्टी करने के लिए जा रहे हैं। तो ये है अभी का टाइम। तो यहाँ पे Avengers की टीम उन खंभों के पास पहुंच चुकी है, वो उन बायोमैकनॉइड्स को और उन खंभों को तबाह करना चाहते हैं। ये सीन है अवेंजर्स माउंटेन का। कैंग कहता है मुझे काफी निराशा हुई, मुझे उम्मीद नहीं थी कि ये इतने कमजोर होंगे, उसने उन सभी को तबाह कर दिया है। तभी वो देखता है और कहता है ओहो तुम्हें सामने से हमला करने में डर लगता है, इसीलिए तुमने किसी और जगह पे हमले शुरू किए हैं। तभी वो कहता है टाइम ब्रेकर, सभी पावर को मोड़ दो बायोमैकनॉइड्स 0872097 में। तो उसका टाइम ब्रेकर कहता है मैं आपको चेतावनी देना चाहूंगा, ऐसा करने से हमारा प्राइमरी डिफेंस ढीला हो जाएगा और माउंटेन पे कोई शील्ड नहीं रहेगी। तो कैंग कहता है अपनी बकवास बंद करो, तुम पागल मशीन, जैसा मैंने कहा है वैसा ही करो, टेलीपोर्ट करो असॉल्ट को आठ नंबर वाले खंबे पे। यहाँ सभी अवेंजर्स उनसे लड़ रहे होते हैं। तो कैप्टन कहते हैं अवेंजर्स इनका डट के सामना करना होगा, हमें एक साथ रहना होगा तभी इनका सामना हो पाएगा। तभी वहाँ पे कुछ लाइट होती है। तो टोनी कहता है कैप्टन मुझे तो लगता है कि वो ज्यादा एक साथ हैं जितने के हम नहीं हैं, क्योंकि मैं रीड कर पा रहा हूँ आठ दस और नए बायोमैकनॉइड्स को, उनकी पावर तो बहुत ही ज्यादा है, शायद कैंग ने पूरी शक्ति यहाँ भेज दी है। कैप्टन मार्वल कहती है हमें कुछ करना होगा, अगर हमने इनको खत्म नहीं किया तो हम खत्म हो जाएंगे। यहाँ कैंग हंस रहा होता है, वो कहता है ओ Avengers, मैंने तो चेक का सोचा था, यहाँ पे तो मेट होने वाला है, बट जो भी है मुझे मजा आया। तो यहाँ स्पाइडरमैन कहता है मुझे नहीं पता ये काम करेगा या नहीं, हमें बस टेलीपोर्ट होना है और उन खंभों को तबाह करना है। तो ब्लैक विडो कहती है ऑफ कोर्स ये काम नहीं करने वाला, क्या तुमने कभी चेस खेली है? तो स्पाइडी कहता है मैं उसमें बहुत ही खराब हूँ, बट मैं किल करता हूँ माउस ट्रैप पे। तो ब्लैक विडो कहती है चेस और लोगों को मारना काफी एक जैसा है, कभी कभी जो चाकू हम अपने दुश्मन को दिखाते हैं वो उसे मारने के लिए नहीं होता। हमारे मैक सूट्स में काफी बड़े चाकू हैं, वो काफी बड़े हैं और लाउड है, बट असली खतरा तो छोटे चाकू से है क्योंकि वो उन्हें नहीं पता होगा कि कहाँ से आने वाला है। स्पाइडी कहता है हाँ क्यों नहीं। तो कैप्टन अमेरिका कहते हैं नताशा स्पाइडरमैन को तंग करना बंद करो, हमें तैयारी करनी है। वो कहती है ठीक है ठीक है, बट मेरा पॉइंट तो ये है कि हम कैंग को धमकाएंगे बड़े चाकू से, बट हम वेट करेंगे उस स्पॉट की जब छुपा हुआ चाकू यूज कर पाए। उसने हम में से एक को मारा है, हम टिचाला की मौत का बदला लेंगे। अभी कैप्टन अमेरिका सभी को बुलाते हैं कि सूट्स रेडी हैं, टेलीपोर्ट डेक पे आ जाओ। टोनी कहता है तुम सबको पता है ना शायद हम जिंदा ना बचें, अगर किसी को बाथरूम जाना है तो हो आओ। तो ब्लैक विडो कहती है स्पाइडरमैन तुम मेरे साथ ही रहना, हम फन करेंगे। तो स्पाइडी कहता है ये तो तुमने सबसे धमकाने वाली चीज कही है। तो ये है अभी का टाइम। यहाँ कैंग ने जकड़ा होता है कैप्टन अमेरिका के सूट को। कैप्टन कहते हैं मैं खुद को छुड़ा नहीं पा रहा। तो कैंग उनके सूट का सर ही अलग कर देता है। वो हंसते हुए कहता है बहुत बढ़िया, एक और मरा हुआ अवेंजर। तभी कैंग को वार्निंग मिलती है कि कोई घुसपैठ या टेलीपोर्ट हो आया है। तो कैंग कहता है उसे ब्लॉक करो, इंटरफेरेंस शील्ड को पावर दो। तो उसे जवाब मिलता है कि ये इम्पॉसिबल है क्योंकि सभी पावर दे दी गई है बायोमैकनॉइड्स को। अभी कैंग के पीछे कोई आता है, वो कहता है कौन है, किसकी हिम्मत हुई? तो उसे जवाब मिलता है तुम्हें पता होना चाहिए किसकी हो सकती है। तो हम देखते हैं कि वहां से निकलती है Avengers की टीम और उनके साथ है थैनोस भी। कैप्टन अमेरिका कहते हैं Avengers असेंबल। कैंग कहता है बहुत बढ़िया Avengers, मुझे खुशी हुई कि तुम थैनोस को भी ले आए। तभी थैनोस उस पर हमला करता है। वो कहता है तुम्हारी इतनी हिम्मत हुई, मैंने सोचा था मैं तुम्हें उड़ा दूं, फिर मैंने सोचा यादगार के तौर पर तुम्हारे स्कल को रखना चाहिए ताकि ये याद हमेशा के लिए मेरे साथ रहे। बट कैंग को ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। वो कहता है तुम्हें इससे कुछ अच्छा करना चाहिए था, लो मैं तुम्हें बताता हूँ। वो थैनोस को गले से पकड़ लेता है। थैनोस कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? तो कैंग कहता है मैं तुम्हें बताता हूँ मास्टर ऑफ टाइम का क्या मतलब होता है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि कैसे तुम्हारी पूरी लाइफ एक सेकंड में खत्म हो सकती है। तो हम देखते हैं कि वो थैनोस को हड्डियों में बदल देता है। कैंग कहता है अभी तुमने देखा अवेंजर्स। वो थैनोस के स्कल को फेंक देता है। वो कहता है मुझे इसकी नीड नहीं है याद रखने के लिए, मैं वो दिन कभी नहीं भूलूंगा जब मैंने Avengers का विनाश किया। तो कैप्टन अमेरिका कहते हैं तुमने थैनोस को तो खत्म कर दिया, बट हम हैं Avengers, तुम हमें कभी नहीं हरा पाए ना कभी हरा पाओगे, चाहे तुम टाइम के साथ कितना भी खेल लो। तो कैंग कहता है बहुत हो गया कैप्टन, तुमने जो भी छोटा मोटा प्लान बनाया होगा, जब टाइम रुक जाएगा तो तुम कुछ नहीं कर पाओगे। अभी वहां पे धमाका होता है, बूम। तो कोई कैंग को कहता है मुझे नहीं लगता कैंग तुमने टाइम के साथ काफी खिलवाड़ किया है, इसके लिए तुम्हारी पनिशमेंट सोची गई है।
और इसे कहा है दी ब्लैक पैंथर ने, हेरल्ड ऑफ एटर्निटी। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।